सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल, शिवाय नमः ओम। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो पुत्र प्राप्ति, संतान प्राप्ति के उपाय पूज्य गुरु जी ने अपनी कथा में बताए हैं, उन्हीं उपायों को हम आपके सम्मुख में करके दिखाने वाले हैं। पहला उपाय जो अधिकतर माताओं बहनों ने किया है, सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय, ये उपाय भी हमने करके दिखाया और इसके साथ ही जो दूसरा उपाय है ग्यारह रुद्रों वाला, ये उपाय भी हमने आपको करके दिखाया है इस वीडियो में। दोनों उपाय आपको कैसे करने हैं आप इस वीडियो में अच्छे से समझ लीजिएगा। और ये उपाय कब करने हैं, तो वैसे तो आप महाशिवरात्रि पर सफ़ेद आंकड़े की जड़ को बांधिए तो सभी को संतान प्राप्त होती है, लेकिन महाशिवरात्रि बहुत दूर है। तो कल की कथा में, कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि जिन माताओं बहनों का रजस्वला धर्म आता है, उन माताओं बहनों को इस सफ़ेद आंकड़े की जड़ को रजस्वला धर्म के सातवें दिन बांधना चाहिए और जिन माताओं बहनों को रजस्वला धर्म नहीं आता है उनको इस जड़ को महीने के किसी भी सोमवार को या फिर प्रदोष के दिन बांध लेना चाहिए। तो आपको ये उपाय करना है, सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय, और दूसरी संतान के लिए, दो पुत्रों के लिए ये दो महा उपाय आप इस वीडियो में देखकर अच्छे से समझ लीजिए कैसे करना है आपको। ये दोनों उपाय हमने आपको इस वीडियो में बिल्कुल अच्छे से समझाए हैं। इसके बाद भी यदि आपको कोई प्रश्न रह जाता है तो आप कमेंट में अवश्य ही इस प्रश्न को पूछ लीजिए। तुमरुकेश्वर महादेव का नाम अवश्य ही कमेंट में लिखिए, क्योंकि तुमरुकेश्वर महादेव की कृपा से बहुत सारी माताओं बहनों को संतान प्राप्ति हुई है। चलिए तो अब हम देखते हैं वीडियो कि किस प्रकार से आपको उपाय करना है। वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर कर दीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप, ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। तो जो सबसे पहला उपाय है, सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय। इस सफ़ेद आंकड़े की जड़ को आपको दक्षिण दिशा में खड़े हुए हैं हम, उत्तर की तरफ मुख रखा है और उत्तर की तरफ मुख रखकर सफ़ेद आंकड़े की जड़ को आप देख सकते हैं। हमने केवल सफ़ेद आंकड़े की जड़ ही ली है अभी, इस पे कोई लाल कपड़ा नहीं लपेटा है और ना ही कुछ और किया है। आपको केवल इस जड़ से ही उपाय करना है। 21 बार भगवान शंकर के चरणों से आपको ये उपाय शुरू करना है। चरणों से लेके वापस घूम के चरणों की तरफ आना है और दक्षिण और घड़ी की दिशा में आपको इस सफ़ेद आंकड़े की जड़ को घुमाना है, जैसा कि आप देख सकते हो। 21 बार इस जड़ को आपको घुमाना है, 21 बार तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेना है। इस प्रकार से जड़ को घुमाकर फिर आपको लाल कपड़े में लपेट लेना है और लाल कपड़े में लपेट कर आप इस जड़ को अपनी कमर में बांध लीजिए। यहीं नंदी जी के पीछे की तरफ खड़े होकर, और नंदी जी के पीछे की तरफ खड़े होने की जगह ना हो तो फिर आप शिव मंदिर में किसी भी स्थान पर खड़े होकर इस जड़ को इस प्रकार से लपेटिए और जब आप इसमें लाल कलर का धागा अच्छे से बांधेंगे तो इसको आपको सिलने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। आप बिना सिले ही इस जड़ को अपनी कमर में बांध सकते हैं। फिर आपको एक पीपल का पत्ता समर्पित करना है। अब कई माताओं बहनों ने मुझसे ये प्रश्न करा था कि हम प्रतिदिन शिव मंदिर नहीं जा सकते तो हम क्या करें, तो आप पांच पीपल के पत्ते ले लीजिए। पांच पीपल के पत्ते में पहला पत्ता भगवान अवधूतेश्वर महादेव के नाम से समर्पित कीजिए। फिर आपको उस पीपल के पत्ते को शिवलिंग से उठा लेना है। फिर आपको दूसरा पत्ता, तीसरा पत्ता, चौथा पत्ता समर्पित करना है अवधूतेश्वर महादेव के नाम से। और फिर सभी पत्तों को उठाकर आपको आपकी थाली में रख लेना है, घर पर फ्रीज में लाके रख लेना है। प्रतिदिन एक पत्ते से उपाय करना है। और उपाय कैसे करना है आपको, जो हमने आपको बताया था कि पीपल के पत्ते को गाय के दूध में उबालना है और गाय के दूध में उबालकर उसको ठंडा कर कर गाय के दूध को पति और पत्नी अवश्य ही पी लीजिए। पीपल का पत्ता समर्पित करते हुए अवधूतेश्वर महादेव के नाम से आपको ये उपाय करना है। आप या तो पांचों पीपल के पत्ते एक साथ समर्पित कर सकते हो शिवलिंग पे, या एक एक करके समर्पित कर सकते हो। जैसा आप समर्पित करना चाहो वैसा कर सकते हो। पीपल के पत्ते जब पांच समर्पित हो जाए, इसके बाद में आपको उनको लेकर आना है, एक एक कर लेना है उपाय। और जब पांचों पत्ते समाप्त हो जाए फिर आपको फिर से पांच पीपल के पत्ते लेकर जाकर उपाय कर लेना है। दूसरा उपाय जो ग्यारह रुद्रों वाला उपाय है, यह आपको बेलपत्री के वृक्ष के नीचे करना है। बेलपत्री के वृक्ष के नीचे इस उपाय को करना है और खीर का आपको भोजन बनाना है। खीर बनाइए, खीर का प्रसाद बनाइए, साथ में एक दीपक ले लीजिए। अब आप देख सकते हैं कि हमने किस प्रकार से छोटे से कुंड का निर्माण किया है। इस प्रकार से मिट्टी हटाकर कुंड का निर्माण कीजिए। इसमें मैंने आपको तीन तरीके बताऊंगा कि आपको तीन तरीके करना है। यदि इस प्रकार बेलपत्री का वृक्ष है और उसके नीचे मिट्टी है तो आप इस प्रकार से कुंड बना सकते हो। अब इसमें आपको जल डालना होगा। अब इस कुंड में जैसे ही आप जल डालोगे ना, तो ये जल सीधा जमीन में जाना शुरू हो जाएगा। अब जल डालने के बाद में, और ये जल थोड़ा गंदा भी होगा, स्वच्छ नहीं होगा, तो आप इस जल को नहीं पी पाएंगे। ये कार्य आप करेंगे या फिर आपको कई देर यानी कई समय तक इंतजार करना पड़ेगा। क्यों? ये जल नीचे जाएगा, फिर आप वापस जल भरेंगे कुंड में, फिर वो जल थोड़ा और नीचे जाएगा, फिर वापस जल भरेंगे, और जब तक जल की मिट्टी नीचे नहीं बैठेगी तब तक जल स्वच्छ नहीं होगा। तो ये उपाय आप इस प्रकार से करने का प्रयास करोगे, इसमें आपको बहुत समय लग जाएगा और आप उपाय शायद नहीं कर पाओ, या फिर एक सोमवार करो और बाकी सोमवार आप ना कर पाओ। तो इसके लिए हमने दूसरा तरीका आपको अभी थोड़ी ही देर में ज्ञात हो जाएगा कि आपको दूसरे तरीके में क्या करना है। जब आप कुंड बनाओगे, कुंड बनाने के बाद में जब आपको लगे कि हम इस कुंड से उपाय कर सकते हैं, तो ही उस कुंड को नाम देना, जो कि है महादेव के पहले रुद्र का नाम, और वो है कपाली महादेव, यानी कि कपाली रुद्र या कपाली महादेव।
इस प्रकार से जब आप देख रहे हो कि इसमें जल बिल्कुल नीचे चला गया, स्वच्छ नहीं होगा, तो हमने इस कुंड को वापस, इस गड्ढे को वापस से भर दिया। अभी हमने इसको नाम नहीं दिया है तो हम इस गड्ढे को वापस से भर सकते हैं। अब हमने दूसरा छोटा सा एक और कुंड बनाया। अब इस कुंड में हमने वो मिट्टी का पात्र जो हमने आपको कल की वीडियो में दिखाया था, उस मिट्टी के पात्र को रखा है, आप देख सकते हो। अब इस मिट्टी के पात्र को आप या तो ऐसे ही रख सकते हो जैसे कि अभी आप वीडियो में देख रहे हो। यदि यहाँ पर सीमेंट बनी हुई, आप जिस बेलपत्री के वृक्ष के नीचे हो वहां पर फर्श बना हुआ हो या जगह ना हो, मिट्टी ना हो, तो आप इस प्रकार से इस मिट्टी के पात्र को रख दीजिए और इसको नाम दे दीजिए कपाली महादेव, कपाली रुद्र, और फिर इसमें जल डालकर आपको उपाय करना है। यदि थोड़ी सी मिट्टी की जगह है और आप मिट्टी खोद सकते हैं तो इस प्रकार से आपको उस कुंड के अंदर इस मिट्टी के पात्र को रख देना है और रखने के बाद में आपको इसका नाम देना है। और जो हम नाम देने वाले हैं इस पात्र का, वो नाम होगा कपाली महादेव और कपाली रुद्र। थोड़ी सी मिट्टी आ गई थी इसलिए हमने उसको बाहर निकालकर मिट्टी उसमें से हटा दी। अब हम इसके अंदर बिल्कुल स्वच्छ जल डालेंगे। स्वच्छ जल डालने के बाद में ये जल बिल्कुल स्वच्छ ही रहेगा। जब आप जल डालो, कपाली महादेव कपाली रुद्र का स्मरण कीजिए। साथ ही आपको इसमें एक छोटा सा कार्य और करना है। खीर का प्रसाद आप देख सकते हो, हमने खीर बनाई है और ये खीर के प्रसाद आपको एक कटोरी में, किसी पात्र में उस कुंड के सम्मुख में रख देनी है। खीर रखने से पहले आपको एक कार्य और करना है। दो बेलपत्र, एक पति का एक पत्नी का, तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए, तुमरुका जी का नाम लेते हुए कुंड के समीप, कुंड के बिल्कुल स्पर्श कराकर इन दोनों बेलपत्रों को अपने पास में रख लेना है। ये बेलपत्र आप कुंड से स्पर्श कराइए, जल से स्पर्श कराइए। जल से स्पर्श कराने के चंद, केवल और केवल दो या तीन सेकंड, चंद सेकंडों बाद आपको ये बेलपत्र उठा लेना है, क्योंकि ये बेलपत्र जब मिट्टी पर समर्पित होगा तो मिट्टी इसके लग जाएगी और फिर आपको ये बेलपत्र वापस धोना पड़े, ये हम नहीं चाहते। तो इसलिए यदि थोड़ी सी मिट्टी लगी हो तो आप वो हटा सकते हैं और दोनों बेलपत्र एक पति के नाम से और एक पत्नी के नाम से, यानी कि तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए एक पति के लिए और एक पत्नी के लिए दोनों बेलपत्र समर्पित करके इन बेलपत्रों को अपने पास में जो पात्र है, जो थाली है, उसमें रख लीजिए। इसके बाद आपको वो दीप प्रज्वलित करना है, गोल बाती का जो हमने आपको बताया था। दीप प्रज्वलित करने के बाद में कपाली महादेव कपाली रुद्र का स्मरण कीजिए। फिर हमने आपको बताया था कि इस कुंड में से आपको जल का आचमन करना है और अपने पति के लिए, यदि पति कर रहे, पति कर रहे हैं तो पति के लिए, पत्नी कर रही है तो पत्नी के लिए आपको इस प्रकार से कुंड में से जल निकालना है। अब आपको जल निकालना है और जल निक-, पहले तो आपको जो भी उपाय कर रहा है उसको तीन बार इस जल का आचमन करना है। इस प्रकार से जल लेना है आपको, कपाली रुद्र महादेव का स्मरण करते हुए तीन बार उस जल का आपको सेवन करना है, यानी कि तीन बार उस जल को पीना है। और इसके बाद में जब आप पी ले तब आप एक छोटा सा पात्र लीजिए, गिलास लीजिए, कटोरी लीजिए, उसके अंदर आपको यदि पति कर रहे हैं तो पत्नी के लिए, पत्नी कर रही है तो पति के लिए जल निकाल लीजिए। जब आप जल निकाल ले उसके बाद में कुंड को प्रणाम करने के बाद इस खीर वाले पात्र को उठाकर रख लीजिए। इस प्रकार से सोमवार के दिन का कपाली महादेव का ये उपाय पूर्ण हो जाएगा। खीर को रात्रि में सोने से पहले पति और पत्नी को दोनों को खाना है। ग्यारह सोमवार ग्यारह रुद्रों के नाम से इस उपाय को करना है। वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करना। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।